वारानसी के ग्यान वापी परिसर मामले में आज भी सुनवाई कोट कमिशनर बदलने को लेकर आज आसकता है फैसला पिछले दो दिनों में हिंदू और मुस्लिम पक्ष ने रखी हैं अपनी अपनी दलीले सपनेता आसम खां को लेकर आज सुप्रीम कोट में एहन सुनवाई जमीन हडपने से जुड़ा है मामला अभी सीता पोट जेल में बन्थ है आसम खां आज की सुनवाई पर सभी की निगाहें योपी विधान सभा ध्यक्ष सतीश महाना ने आज बुलाई सर्वदलिय बैठक सीम योगी भी होंगे शामिल बैठक में इविधान सिस्टम लागू करने को लेकर होगा मन्थन बाद में प्रेस कॉंफरेंस करेंगे विधान सभा स्पीकर 2020 बैठक के ट्रेनी आईस अफसर आज करेंगे सीम योगी से मुलाकाद शाम चार बटे मुलाकाद करेंगे ट्रेनी अफसर सीम दे सकते हैं ट्रेनी अफसरों को सफलता के मंत्र तप्ति गर्नी से लोगों को मिली रहत राजधानी लकलों में बदला मौसम का मिजज आज सुभास से ही हो रही है वारिश